सो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं तीन mic है, Boya B Y M one, Boya B Y M one pro और maono का Lavalier microphone. ऑलराइट, अब जैसे मैं इनको ओपन करके आपको दिखाता हूँ तो जो microphone है ना, इनमें एक प्रॉब्लम आई। प्रॉब्लम क्यों आती है वो भी बताऊँगा। खैर मैं देख रहे हो ये है, और इसमें भी जो इसके mic के ऊपर फोम नहीं है। और दूसरा जो कि मैंने बाहर निकाल रखा Boya B Y M one pro, इसके mic के ऊपर भी यहाँ पर जो फोम नहीं है। और ये तीसरा जो कि maono का है, और इसको भी निकालते हैं बाहर और मैं दिखाता हूँ आपको, इसके भी mic के ऊपर यहाँ पर जो आपको फोम नहीं मिलने वाला। ऑलराइट, देख रहे हो फोम नहीं है ना इसके अंदर है। हालांकि इसके साथ में तो आए थे यहाँ पर फोम, बट इन तीनों में जो फोम नहीं है। और जो mic मैं यूज़ कर रहा हूँ, जो मैंने लगाया हो जस्ट उस पर फोम है। तो तीन mic में हमारे जो जो फोम होता है वो है नहीं। तो हुआ क्या है, वो कहाँ चला गया? तो गाइस जब भी हम mic को लगाते हैं, टी शर्ट के अंदर डाल के लगाते हैं कई बार, जो जब इसको बाहर निकालते हैं ना, वो फोम निकल जाता है। तो ऐसे में तीनों के यहाँ पर जो मेरे गायब हो चुके हैं, जस्ट एक mic का यहाँ पर बचा है। तो ऐसे में मैंने मंगाए इसके microphone के, मिनी microphone या फिर क्या लेपल microphone के जो Foam Cover आते हैं, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ऐसे में अगर आप आउटडोर शूट कर रहे हैं तो उसके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि इसके ऊपर जो फोम ज़रूर लगे। हालांकि जब हमने रिसर्च किया, सर्च किया, जल्दी से मिल नहीं रहा था। बड़े वाले जो हैंड वाले जो mic आते हैं उनका मिल रहा था। लेकिन काफ़ी रिसर्च करने के बाद यहाँ पर फाइनली मेरे को फोम मिल गया। हालांकि जो मिल रहे थे ना, जो ईजिली अवेलेबल थे, उनके रेट थे पंद्रह सौ से सोलह सौ रुपये पाँच पीस के। तो ऐसे में ये तीन सौ रुपये के समथिंग के यहाँ पर ये पाँच पीस मुझे यहाँ पर मिल गए हैं। और ऐसे में देखो इसको किस तरह से लगाना ताकि ये फ्यूचर में ना हो कि टी शर्ट के अंदर डालते हुए निकल जाए। कई बार निकल जाते हैं, हम ध्यान नहीं देते, बाद में टी शर्ट के अंदर रह जाते हैं, फिर रास्ते में या कहीं पर भी गिर जाते हैं। तो ऐसे में इसको लगाने का तरीका होता है, हम यूजुअली इसको इस तरह से लगा देते हैं। ऑलराइट, और जब आप इसको अंदर टी शर्ट के अंदर डाल लेंगे, ऊपर निकालेंगे, तब तो आपको ध्यान रहेगा, बट जब आप निकालेंगे टी शर्ट के अंदर इस तरह से खींच देंगे, ये वहाँ पर ही रह जाएगा। तो ऐसे में इसमें को लगाने का तरीका क्या होता है जिससे कि ये प्रॉब्लम फिर से ना आ जाए कि आपके mic के फोम गायब ना हो जाए। तो इस क्लिप को निकालेंगे, ये क्लिप आ गई बाहर, और नाउ जो फोम है उसको लगाएंगे इस तरह से। ये लग चुका है। अब क्या करेंगे, इसको हल्का सा इस तरह से पकड़ेंगे और तब जाके क्लिप लगाएंगे। ऑलराइट, अब ये क्लिप लग गई। अब क्या हुआ, यहाँ पर फोम हल्का सा लॉक हो गया। ऑलराइट, सेम चीज़ अभी जो mic यूज़ कर रहा हूँ मैं उसके साथ भी कर रहा हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं इस तरह से लॉक हो गया, कभी नहीं निकलेगा। टी शर्ट के अंदर से भी आप इसको इस तरह से खींच देंगे ना तो निकलने वाला नहीं है। तो ऐसे में इस तरह से लगाना ज़रूरी है अगर आप बचाना चाहते हैं अपने Foam Cover, क्योंकि यहाँ पर मैंने तीन तीन गायब कर दिए और रेट बहुत ज़्यादा इनके बड़ी मुश्किल से मिले, क्योंकि बड़े वाले mic जो आते हैं, हैंड mic जो होते हैं, उनके मिल रहे थे इजीली, बट इसके नहीं मिल रहे थे। खैर इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे दूँगा, आप मंगाना चाहे तो मंगा सकते हैं। और लगाने का तरीका ही मैंने बता दिया। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो कर दें लाइक, शेयर जरूर कर दें दोस्तों। चैनल पर नहीं तो प्लीज़ चैनल को कर लें सब्सक्राइब।